Hello guys, welcome back to hackershub. इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा variables, data types के बारे में। Variables and data types का कॉन्सेप्ट क्या है, कैसे यूज़ कर सकते हैं आप, कैसे डिफाइन करते हैं वेरिएबल वगैरह को, क्या होते हैं वेरिएबल। तो उससे पहले मैं एक कमेंट बता देता हूँ आप कैसे कमेंट कर सकते हैं किसी भी चीज़ को और कमेंट होते क्या हैं। तो कमेंट हम कोडिंग में यूज़ करते हैं, जिससे जैसे हमने कुछ भी लिखा है यहाँ पे कोड एडिटर में, तो जब ये कोड हम एग्जीक्यूट करेंगे, रन करेंगे, तो हमारा कंपाइलर जो है, जो कोड को रन करता है, जो रीड करता है, ठीक है, जो कन्वर्ट करता है कोड को, तो वो हर एक एक सेंटेंस, एक एक वर्ड, एक एक चीज़ देखता है, ठीक है। जैसे यहाँ इंट मेन देखेगा वो, ये ब्रैकेट्स देखेगा, करली ब्रेसेस देखेगा। मगर जब हम किसी चीज़ को कमेंट कर देते हैं तो कंपाइलर उसको इग्नोर कर देता है और उस चीज़ को वो रन नहीं करता, उस चीज़ को वो छोड़ देता है, ठीक है। तो ह्यूमन अंडरस्टेबल होता है वो बस कि जैसे मैं मैंने यहाँ पे कुछ कमेंट कर दिया, comment this is a demo, ठीक है, तो ये एक डेमो प्रोग्राम है। जब ये चीज़ रन होगी तो ये कंपाइलर इस चीज़ को छोड़ देगा। मगर जैसे मैंने बहुत बड़ा कोड कर रहा है, डेढ़ सौ, दो सौ, तीन सौ लाइन का, तो बहुत सारे फंक्शंस वगैरह बनाए हैं, तो किसी और यूज़र को अगर मैं दूंगा, किसी और प्रोग्रामर को अगर मैं अपना कोड दूंगा, तो वो कमेंट के द्वारा ही समझ जाएगा कि अच्छा ये वाला फंक्शन में ये काम हुआ है और वो वाले फंक्शन में दूसरा कोई काम हुआ है, तो कमेंट का यूज़ यहाँ होता है, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं variables की। Variables का कंसेप्ट जानने के लिए मैंने एक पीपीटी बनाई है, एक बार मैं उसको दिखा देता हूँ। तो variable is nothing but a name given to a storage area that our programs can manipulate. Manipulate का मतलब होता है चेंज। तो वेरिएबल क्या होता है, जैसे यहाँ पे एक फ्रिज रखा है, एक अलमीरा रखा है, तो इसके अंदर हम कुछ रख सकते हैं, कुछ सामान रख सकते हैं, कपड़े रख सकते हैं, वाटर बॉटल रख सकते हैं, ठीक है। तो वेरिएबल भी एक नाम होता है, एक जगह का नाम होता है, ठीक है। मेमोरी में ना जगह एलोकेट हो जाती है जब आप प्रोग्राम कोडिंग करते हैं, आप एक वेरिएबल का यूज़ करते हैं, तो आपको मेमोरी के अंदर, रैम के अंदर, रैम के अंदर एक जगह मिल जाती है, एलोकेट हो जाती है, और उस जगह का नाम वो होता है जो आप देंगे वेरिएबल को, ठीक है। तो जैसे मैंने एक एक्स नाम का वेरिएबल बनाया, तो वो एक्स आपको मेमोरी में एलोकेट होगा और स्लॉट बुक हो जाएगा कि भाई इस एरिया का नाम, इस ब्लॉक ऑफ इस ब्लॉक ऑफ मेमोरी का नाम एक्स है, ठीक है। उसके अंदर आप कुछ भी रख सकते हैं, कुछ भी रख सकते हैं, मतलब आ, उसके अंदर आप उसके अंदर आप इंटीजर स्टोर कर सकते हैं, करेक्टर स्टोर कर सकते हैं, स्ट्रिंग स्टोर कर सकते हैं। वो डिपेंड करता है आप किस टाइप का प्रोग्राम कर रहे हैं, कोडिंग कर रहे हैं, ठीक है। तो वेरिएबल समझ आया, मुझे उम्मीद है आपको समझ आया गया होगा। अगर नहीं आया तो कमेंट करके एक बार बता देना, मैं और बेटर तरीके से समझाने की कोशिश करूँगा। वेरिएबल कुछ नहीं होता है, वेरिएबल बस स्टोरेज का नाम होता है, ठीक है। ऐसा नहीं होता कि वेरिएबल स्टोर होता है, कुछ होता है, वो सब नहीं है। वेरिएबल बस एक नाम है जो कि हम स्टोरेज एरिया को देते हैं, ठीक है। अब data types का कॉन्सेप्ट आता है कि data types क्या होते हैं, ठीक है। तो data types क्या होते हैं, जैसे वेरिएबल तो ले लिया मैंने, मानिए जैसे मैंने एक्स और वाई ले लिया, दो variables ले लिए, तो दो मेमोरी ऑफ मेमोरी मेरे पास एलोकेट हो गई, दो टाइप की, दो मतलब ब्लॉक्स ऑफ मेमोरी मेरे पास एलोकेट हो गई। Data types हमें बताता है कि अच्छा ये वाला जो एरिया है, ब्लॉक है मेमोरी का, इसके अंदर इंटीजर टाइप के डेटा टाइप होगा, इंटीजर टाइप का डेटा होगा।
वाई जो है उसके अंदर करेक्टर टाइप का होगा, एक्स जेड जो है उसके अंदर स्ट्रिंग टाइप का होगा। तो अब वो जो डेटा टाइप है वो हमें बताता है, वो हमें बताता है, यूज़र को बताता है, प्रोग्रामर को बताता है कि अच्छा इसके अंदर जो है वो स्ट्रिंग टाइप का डेटा होगा स्टोर। जैसे यहाँ पे फ्रिज है, फ्रिज के अंदर मैं अभी इसके अंदर रैंडमली नहीं, मैं मैं चाहता हूँ इसके अंदर वाटर बोतल स्टोर हो सिर्फ, मतलब जो यूज़र है वो सिर्फ वाटर बोतल इसमें स्टोर कर सके। तो इसका डेटा टाइप क्या हो गया, वाटर बोतल, ठीक है। और इसके अंदर क्या रख सकते हैं, वाटर वाटर बोतल रख सकते हैं, वो कितने भी रख सकते हैं, ठीक है, एक दो तीन चार जो भी है। और और कैसे कैटेगराइज कर सकते हैं हम इसको, इसके अंदर मतलब पनीर रखना है तो पनीर इसका डेटा टाइप हो गया। उसी तरह से वेरिएबल का डेटा टाइप मतलब किस टाइप का डेटा रखना चाहते हो आप उस वेरिएबल, उस मेमोरी में, ठीक है। तो उम्मीद है कि ये समझ आया होगा। और एक और मैंने पीपीटी बनाई है वो भी मैं दिखा देता हूँ कितने टाइप्स के variables होते हैं सी के अंदर। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं पांच टाइप के data types के बारे में, character, integer, float, double, void. Character मतलब single character A B C D, one two three, ये भी करेक्टर के लिए, करेक्टर में यूज़ हो सकते हैं। कैसे हो सकते हैं मैं बताऊंगा। इंटीजर टाइप में इंट, फ्लोट मतलब पॉइंट्स वाले, डबल फ्लोट मतलब डबल भी पॉइंट्स वाले होते हैं मगर उनकी जो वैल्यू होती है वो ज़्यादा प्रिसाइज होती है, मैं बताऊंगा वो कैसे होता है। वॉइड मतलब जिसका, जिसका डेटा टाइप आपको पता नहीं होता, ठीक है। तो इन सब का यूज़ कैसे होता है मैं बताता हूँ। सबसे पहले मैं एक वेरिएबल आपको डिफाइन करके दिखाता हूँ सी में कैसे होता है। तो सबसे पहले आप, आपको जब वेरिएबल आप डिफाइन करेंगे तो दो टाइप्स के कर, दो टाइप से कर सकते हैं आप एक वेरिएबल को डिफाइन। कैसे कर सकते हैं, यहाँ पे मैंने लिख दिया I N T int, मतलब वेरिएबल का डेटा टाइप क्या है इंट, वेरिएबल का नाम एक्स, यहाँ पे कर दिया मैंने सेमीकोलन, वेरिएबल मेरा डिफाइन हो गया। अब मुझे वेरिएबल को कोई वैल्यू देनी है, एक्स इक्वल्स टू फाइव, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने वेरिएबल को वैल्यू दे दी, वेरिएबल को डिफाइन कर दिया, डेफिनेशन ऑफ वेरिएबल, और इसको बोलते हैं इनिशियलाइजेशन ऑफ वेरिएबल, ठीक है। यहाँ पे वैल्यू को इनिशियलाइज कर दिया है मैंने, ठीक है। तो अब मैं चाहता हूँ कि ये वैल्यू प्रिंट हो मेरी, तो वैल्यू को कैसे प्रिंट कर सकते हैं हम सी के अंदर, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो आप देखना अभी। तो यहाँ पे जैसे मेरे को प्रिंट करनी है एक्स की वैल्यू, तो यहाँ पे मैं अगर मैं एक्स ऐसे कर दूँ तो एक बार देखते हैं एरर आएगा वैसे। तो यहाँ पे वैल्यू प्रिंट नहीं हुई है क्योंकि कंपाइलर को नहीं पता चला कि क्या क्या चाहते हैं आप प्रिंट करना, किस टाइप की वैल्यू है। तो कंपाइलर को हमें बताना पड़ेगा। उसके लिए एक अलग कॉन्सेप्ट होता है सी के अंदर, फॉर्मेट, फॉर्मेट स्पेसिफायर उसको शायद कहते हैं, जिसके अंदर आपको बताना पड़ेगा कंपाइलर को। प्रिंट एफ में मेरे को बताना पड़ेगा किस टाइप की वैल्यूज़ को मैं प्रिंट कराना चाहता हूँ। तो अगर वैल्यू आपकी इंटीजर टाइप है तो आपको लिखना पड़ेगा परसेंटेज डी और यहाँ पे लिखना पड़ेगा कॉमा और अब एक्स, ठीक है। तो डी की जगह एक्स प्रिंट हो जाएगी, एक्स की जो वैल्यू है वो प्रिंट हो जाएगी। अब देखते हैं, और यहाँ पे फाइव मेरा सक्सेसफुली प्रिंट हो गया है, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पे लिख दूँ करेक्टर, इंटीजर से मैं करेक्टर पे आ गया, और जब करेक्टर को आप वैल्यू देंगे तो फिर आपको डबल कोट्स में या फिर सिंगल कोट्स में उसको देना पड़ेगा। और अब अगर मैं एक्स का, एक्स को प्रिंट करूँ तो यहाँ पे फिर से एरर आएगा, या फिर उसका एड्रेस रिटर्न करेगा वो। यहाँ पे एरर आया, ज़ीरो प्रिंट हो गया। तो अब इसको करेक्टर को प्रिंट करने के लिए आपको सी लिखना पड़ेगा, इंटीजर के लिए डी, करेक्टर के लिए सी। मैं इसको रन करता हूँ। अच्छा, वो एरर आ रहा था क्योंकि डबल कोट्स में नहीं, आपको सिंगल कोट्स में ही लिखना है। जब आप करेक्टर की वैल्यू को इनिशियलाइज करेंगे तो आपको सिंगल कोट्स में लिखना है, ठीक है। अब ये जो फाइव है ना, ये मतलब न्यूमेरिक फाइव नहीं है, ये एक तरह से रिप्रेजेंटेशन है, एक तरह से सिंबल है। अगर मैं इस पर परफॉर्म मतलब ऑपरेशंस को यूज़ करूँ, जैसे प्लस का ऑपरेशन या फिर मल्टीप्लाई, तो इस पर नहीं होगा वो, क्योंकि ये एक सिंबल है बस, कोई वैल्यू नहीं है ये। यहाँ पे मैं कुछ भी लिख सकता हूँ, ए लिख सकता हूँ, बी लिख सकता हूँ। ये देखिए प्रिंट सिर्फ पी होगा इसमें, क्योंकि इसने ए को रीड करा फिर बी को रीड करा, क्योंकि ये करेक्टर है। करेक्टर मतलब लास्ट, लास्ट का जो आपके पास करेक्टर है, लास्ट करेक्टर क्या है, बी, ठीक है। अब मैं कुछ भी लिख दूँ यहाँ पे तो ये लास्ट करेक्टर क्या है, बी। ये सिर्फ लास्ट करेक्टर को प्रिंट करेगा और यहाँ पे मेरा बी प्रिंट हो गया है, ठीक है। तो इस तरह से आप वैल्यू को इनिशियलाइज कर सकते हैं, वैल्यू को प्रिंट करा सकते हैं। अगली वीडियो में हम मेन प्रोग्रामिंग में आएंगे, ठीक है। तो तब तक के लिए आप variables और data types का कॉन्सेप्ट के साथ थोड़ा छेड़छाड़ करते रहिए कि कैसे आप स्ट्रिंग के साथ आ, कर सकते हैं स्कैन वैल्यूज़ को इनिशियलाइज करके वैल्यू को प्रिंट करा सकते हैं आउटपुट स्क्रीन पे, ठीक है। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को subscribe कर देना। धन्यवाद।